Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. RENEET 2024 के रिस्पेक्ट में SUPREME COURT की 23rd July की हियरिंग में लंच से पहले क्या डिस्कशन हुआ उसके समरी में आप लोगों को देने वाली हूँ। बच्चों, आप लोगों को पता होगा 22 जुलाई की जो हियरिंग थी वो इस नोट पर एंड हुई थी कि SUPREME COURT के जजेस ने ये अनाउंस किया था कि आईआईटी दिल्ली के प्रोफेसर्स की तीन प्रोफेसर्स की एक टीम बने जो कि डिसाइड करे कि फिजिक्स का जो एटम वाला क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। तो 23 जुलाई की हियरिंग इसी मुद्दे के साथ स्टार्ट हुई कि जो एटम वाला क्वेश्चन था फिजिक्स का उसका आंसर ऑप्शन नंबर 4 होगा। Statement 1 is correct and statement 2 is incorrect. पहले तो ये बात डिस्कस हुई। फिर नेक्स्ट आई सवाई माधोपुर राजस्थान की और गाजियाबाद की बात, जहां पर RENEET को सपोर्ट करते हुए लॉयर्स ने कहा कि सवाई माधोपुर राजस्थान और गाजियाबाद में क्या हुआ था, बच्चों को डिफरेंट लैंग्वेज का पेपर दे दिया गया था। उन्होंने जो लैंग्वेज ऑप्ट करी थी NEET का पेपर सॉल्व करने के लिए, उस लैंग्वेज के पेपर के अलावा दूसरी लैंग्वेज का पेपर दिया गया था और वहां पर बच्चों ने 3 घंटे 20 मिनट अलग लैंग्वेज में पेपर सॉल्व किया। उसके बाद जब एग्जामिनर्स को लगा कि इनको तो गलत लैंग्वेज का पेपर दे दिया गया है, उन्हें एक्स्ट्रा 3 आवर्स दे दिए गए, 6 बजे से 9 बजे तक उन्हें फिर उस लैंग्वेज का पेपर दिया गया जिसके लिए उन्होंने असलियत में ऑप्ट किया था। सपोज अगर मैंने एक्स वाई जी लैंग्वेज में ऑप्ट किया था तो मुझे ए बी सी लैंग्वेज का पेपर दे दिया गया, तो मैंने 2 बजे से 5:20 तक तो ए बी सी वाली लैंग्वेज में पेपर सॉल्व किया, लेकिन 6 से 9 मुझे वापस मेरी लैंग्वेज वाला पेपर दे दिया गया, यानी कि बच्चों के पास 6 घंटे तक NEET का पेपर था। इस बारे में बात हुई। फिर NTA के लॉयर्स ने बताया कि NEET 2024 के जो टॉप 100 रैंकर्स हैं वो 100 रैंकर्स एक पर्टिकुलर रीजन से ही नहीं है, बल्कि ओवर 56 सिटीज और 95 सेंटर्स से हैं। NEET 2024 में टॉप 100 रैंक लाने वाले बच्चे 56 सिटीज और 95 डिफरेंट सेंटर्स से हैं, यानी कि किसी एक पर्टिकुलर रीजन से ही टॉपर्स नहीं निकले हैं, यानी कि कोई भी इरेगुलरिटी, कोई भी चीटिंग नहीं हुई थी NEET के पेपर में। फिर NTA के लॉयर्स ने कहा कि out of the 24 lakh students who appeared in NEET 2024, 14,000 students ऐसे थे जिन्होंने जब करेक्शन विंडो ओपन हुई थी तो अपने एग्जामिनेशन सिटी सेंटर को चेंज करने की रिक्वेस्ट डाली थी। सपोज मैंने अगर देहरादून सिटी ऑप्ट करी थी अपने NEET 2024 के रजिस्ट्रेशन के दौरान, तो करेक्शन विंडो में मैंने देहरादून से हटा के हरिद्वार सिटी चूज कर ली थी। तो किन किन बच्चों ने एग्जामिनेशन सिटी चेंज करी? अराउंड 14,000 स्टूडेंट्स ने चेंज करी थी। अब RENEET 2024 की आज की हियरिंग का फर्स्ट हाफ हियरिंग इस मुद्दे पर चल रही है। ओएसिस स्कूल हजारीबाग में एक इंसान ने क्या किया, जो आपके NEET 2024 के क्वेश्चन पेपर्स थे उनमें से एक क्वेश्चन पेपर निकाला। से फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन पेपर का सीरियल नंबर था 123, तो इस इंसान ने 123 सीरियल नंबर वाला क्वेश्चन पेपर निकाला, इसकी फोटोज क्लिक करी, इसके खूब सारे प्रिंट निकलवाए और इन प्रिंटेड कॉपीज को बच्चों को दे दिया, अराउंड 25-26 स्टूडेंट्स को दिया सॉल्व करने के लिए, उनको आंसर्स मेमोराइज कराए। इस इंसान ने ये जो फोटो क्लिक करी थी, ये फोटोज डिजिटल मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू पटना और हजारीबाग के ही डिफरेंट सेंटर्स में भी सर्कुलेट करी और ये चीज सुबह 8:30 बजे हुई है अकॉर्डिंग टू सीबीआई रिपोर्ट। ठीक है जी, तो फर्स्ट हाफ की जो हियरिंग है अब इस बारे में डिस्कशन चल रहा है कि ओएसिस स्कूल में NEET का पेपर लीक हुआ है, जहां पर एक इंसान ने One two three example, one two three serial number वाला क्वेश्चन पेपर की फोटोज क्लिक करी, उसके खूब सारे प्रिंट निकलवाए, बच्चों को सर्कुलेट करी, उन बच्चों ने वो पेपर सॉल्व किया। ये फोटोज उस इंसान ने पटना में और हजारीबाग के डिफरेंट सेंटर्स में भी सर्कुलेट करा चीटिंग करवाने के लिए। सीबीआई की रिपोर्ट कह रही है कि सुबह साढ़े आठ बजे ये चीज हुई है। जिस इंसान ने क्वेश्चन पेपर निकाला था उस इंसान ने क्या किया, इस क्वेश्चन पेपर्स की फोटोज क्लिक करने के बाद इस क्वेश्चन पेपर को लाइटर से सील कर दिया और वापस से जो बंडल था उसके अंदर रख दिया। अब इस मुद्दे पे डिस्कशन चल रहा है कि जो ये पेपर सर्कुलेट हुआ है हजारीबाग के डिफरेंट सेंटर और पटना के अलावा और किन किन सिटीज में इस इंसान ने सर्कुलेट किया और सच में ये कितने बजे सर्कुलेट हुआ है उसका एविडेंस भी अब SUPREME COURT के जजेस ने मांगा है। तो फिलहाल के लिए हियरिंग का डिस्कशन इस बारे में चल रहा है। पार्ट टू में क्या डिस्कशन होता है बच्चों, मैं आप लोगों को नेक्स्ट समरी वीडियो में बता दूंगी। Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming updates. Thank you.